एक नाउन लिखा है वॉच, इसमें नाउन नहीं लिखा, एक मिनट बच्चा, इसमें तो नाउन ही नहीं लिखा। यहाँ पर एक हमने नाउन लिखा वॉच, यहाँ पर भी हमने एक नाउन लिखा वॉच, और एक ADJECTIVES हमने यूज़ किया डिजिटल, और यहाँ पर एक ADJECTIVES यूज़ किया ब्यूटीफुल, यहाँ पर भी हमने एक ADJECTIVES यूज़ किया ब्यूटीफुल, और एक ADJECTIVES हमने यूज़ किया डिजिटल, और यहाँ पर एक ADJECTIVES हमने यूज़ किया ब्यूटीफुल, और यहाँ पर एक ADJECTIVES हमने यूज़ किया अट्रैक्टिव। इतना समझ में आया? उसके बाद में ये जो दो ADJECTIVES हमने यूज़ किए, ये हमने यूज़ किए कैसे? एट्रीब्यूटिवली। एट्रीब्यूटिवली ये दोनों जो ADJECTIVES हमने यूज़ किए हैं, ये भी हमने कैसे यूज़ किया? एट्रीब्यूटिवली। ठीक है, ये जो दोनों है, अरे एक मिनट बच्चों, इसमें तो वॉच लिखी गलत दी है, इसकी ज़रूरत ही नहीं थी, इसमें तो जानबूझ के वॉच नहीं लिखा था। एक मिनट, मैं ही कंफ्यूज हो गया। ठीक है, ये और फिर अब ये हटाना पड़ेगा, ये हमने एट्रीब्यूटिवली नहीं है, प्रेडिकेटिवली यूज़ करने थे इसमें। चलो, तो यहाँ पर ये जो हमने ADJECTIVES यूज़ किया, ये हमने कैसे यूज़ किया? Predicatively, predicatively. और ये जो दो ADJECTIVES हमने यूज़ किए, ये हमने यूज़ किया एट्रीब्यूटिवली। क्या इसमें से ऐसी कोई बात है जो आपको ना समझ में आई हो? सबको समझ में आ गई होगी। अगर हम किन्हीं ADJECTIVES को नाउन फ्रेज का पार्ट बनाकर यूज़ करें तो वो उनका ATTRIBUTIVE यूज़ होता है। अगर हम किन्हीं ADJECTIVES को एज कॉम्प्लीमेंट्स यूज़ करें तो वो उनका PREDICATIVE यूज़ होता है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने कुछ ADJECTIVES प्रेडिकेटिवली, कुछ एट्रीब्यूटिवली यूज़ करें। अगर हम किसी नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए दो या दो से ज़्यादा ADJECTIVES को यूज़ करें प्रेडिकेटिवली, तो उनको कंजंक्शन से कनेक्ट करके लिखा करो। अगर हम दो या दो से ज़्यादा ADJECTIVES का यूज़ किसी नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए करें प्रेडिकेटिवली, तो उन ADJECTIVES को कंजंक्शन से कनेक्ट करके लिखा करो। तो जो सेकंड एग्जांपल है इसमें लिखो the watch that he has is beautiful and digital. ठीक है, चलो अब अगर हम कभी किसी ADJECTIVES को डिस्क्राइब करने के, किसी नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए दो या दो से ज़्यादा ADJECTIVES यूज़ करें एट्रीब्यूटिवली, तो क्या होता है कि अगर जो हमने ADJECTIVES यूज़ किए हैं वो सेम टाइप की क्वालिटी का डिस्क्रिप्शन हो, सेम फीचर का डिस्क्रिप्शन हो, तो उनको कंजंक्शन से कनेक्ट किया करो। अब जैसे हमने ब्यूटीफुल और अट्रैक्टिव लिखा, तो ये दोनों ही वॉच की लुक का डिस्क्रिप्शन है कि वॉच देखने में सुंदर थी, आकर्षक थी। तो ये दोनों एक ही टाइप की क्वालिटी का डिस्क्रिप्शन है दोनों एडजेक्टिव। वॉच का जो लुक है, ठीक है, उसको ये दोनों एडजेक्टिव डिस्क्राइब कर रहे हैं। तो अगर वो दोनों adjective same type of quality का डिस्क्रिप्शन हो तो उनको एंड से कनेक्ट किया करो। अगर वो एक ही टाइप की क्वालिटी का डिस्क्रिप्शन ना हो, अलग अलग फीचर को, अलग अलग एट्रीब्यूट को डिस्क्राइब कर रहे हो, जैसे ब्यूटीफुल और डिजिटल, ये दोनों सेम क्वालिटी का डिस्क्रिप्शन नहीं है। डिजिटल जो है वो टाइप बता रहा है वॉच का, ब्यूटीफुल जो है उसका लुक बता रहा है वॉच का, तो कंजंक्शन मत लिखो। तो ये जो मैंने आपको यहाँ पे समझाया है ये हमें ऐसे ध्यान रखना है कि फिर से सुन लो एक बार ध्यान से, अगर हम किसी एक नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए दो या दो से ज़्यादा ADJECTIVES का यूज़ करें, ठीक, अगर हम उन ADJECTIVES को यूज़ करें प्रेडिकेटिवली तब तो हमें कंजंक्शन का यूज़ करना ही करना है, ठीक है। अगर हम एट्रीब्यूटिवली यूज़ करें तो हमें ये देखना पड़ता है कि नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए जो हमने एडजेक्टिव लिखे हैं, क्या वो एडजेक्टिव उस नाउन के अलग अलग फीचर्स को, अलग अलग क्वालिटीज़ को डिस्क्राइब कर रहे हैं या सेम टाइप के फीचर को या सेम टाइप की क्वालिटी को डिस्क्राइब कर रहे हैं। अगर सेम टाइप की क्वालिटी को डिस्क्राइब कर रहे हैं तो आप उन एडजेक्टिव्स के साथ में कंजंक्शन लिखोगे, भले ही वो एट्रीब्यूटिवली यूज हो रहे हों। अगर वो अलग अलग एट्रीब्यूट्स या अलग अलग फीचर को डिस्क्राइब कर रहे हैं तो कंजंक्शन नहीं लिखोगे, ठीक है। बस इतनी बात हमें ध्यान रखनी है। अब जैसे आप ध्यान से देखिए, ये जो ब्यूटीफुल और डिजिटल है ना, दोनों अलग अलग क्वालिटी के डिस्क्रिप्शन है। ब्यूटीफुल और एडजेक्ट वो है, वो अलग अलग क्वालिटी के डिस्क्रिप्शन है। ब्यूटीफुल लुक है, ठीक है, और जो डिजिटल है वो उसका टाइप है, तो हमें कंजंक्शन वहाँ पे लिखने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो हमने लिखा ब्यूटीफुल अट्रैक्टिव, ये दोनों ही एडजेक्टिव क्या कर रहे हैं, ये डिस्क्राइब कर रहे हैं वॉच के लुक को, तो इनको हमें कंजंक्शन से कनेक्ट कर देना चाहिए। चलो यहाँ तक सब कुछ क्लियर या नहीं बताओ, फिर आगे बढ़े, ठीक है। तो चलो एक बात और छोटी सी समझ लेते हैं कि अगर हम कभी ADJECTIVES को यूज करें एट्रीब्यूटिवली और ऐसे एडजेक्टिव लिख दें जो कि सेम क्वालिटी का डिस्क्रिप्शन है, तो यहाँ पे हमारे पास एक और भी तरीका होता है सही करने का। क्या तरीका होता है कि आप ऐसे लिख दो, he has a beautifully attractive watch. एक मिनट कलर चेंज करता हूँ बच्चों। आप इसको लिख दो, आप इसको ऐसे लिख दो, he has a beautifully attractive watch। तो इसमें देखो क्या है, हमने क्या किया, ये जो दोनों ADJECTIVES हमने यूज किया था ना, ब्यूटीफुल ADJECTIVES जो सेम टाइप की क्वालिटी को डिस्क्राइब कर रहे थे नाउन की, हमने इनमें से एक को दूसरे के लिए एडवर्ब बना दिया। ब्यूटीफुल को हमने क्या किया, एडवर्ब बना दिया, अट्रैक्टिव को ADJECTIVES रहने दिया और हमें कोई कंजंक्शन की जरूरत नहीं है। चलो ऐसे सही हो गया। तो एक तरीका ये भी होता है सही करने का कि अगर आपको ये लगे कि ये दोनों जो ADJECTIVES हमने लिखे हैं वो सेम टाइप की क्वालिटी को या सेम टाइप के फीचर को नाउन के डिस्क्राइब कर रहे हैं, तो अगर उनकी एडवर्ब फॉर्म होती हो उन दोनों में से किसी एक की, तो उनमें से एक को दूसरे के लिए एडवर्ब बना दो, दोनों को ADJECTIVES रखो ही मत। लेकिन ऐसा आप तभी कर सकते हो या तभी करना है जब वो दोनों ADJECTIVES सेम टाइप के फीचर को या सेम टाइप की क्वालिटी को डिस्क्राइब करें नाउन की। एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं सभी लोग। देखो थोड़ी सी मैं मदद कर देता हूँ, जैसे लास्ट टाइम तुम लोगों की थी। ये जो हमने रेगुलर लिखा ये ADJECTIVES है और इरेगुलर लिखा ये भी ADJECTIVES है, और यहाँ पर ये जो रेगुलर लिखा ये ADJECTIVES है, ओबीडिएंट लिखा ये ADJECTIVES है, यहाँ पे फेरोशियस लिखा ये ADJECTIVES है, डेंजरस लिखा ये ADJECTIVES है। ये जो दोनों ADJECTIVES हमने लिखे हैं ये एट्रीब्यूटिवली यूज किए गए हैं, ठीक है। ये जो दोनों ADJECTIVES हमने यूज किए हैं ये एट्रीब्यूटिवली यूज किए गए हैं। ये जो दोनों ADJECTIVES हमने यूज किए हैं ये प्रेडिकेटिवली यूज किए हैं। आप लोग सही करो, ठीक है। अब देखो सबसे पहले सेंटेंस में हमने दो ADJECTIVES यूज किए प्रेडिकेटिवली। अब मैंने आपको बताया कि जब हम कभी किसी नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए दो या दो से ज़्यादा ADJECTIVES का यूज अगर प्रेडिकेटिवली करें तो उनको हमें कंजंक्शन से कनेक्ट करना चाहिए। तो अगर वो बात हमने ध्यान रखी है तो हम क्या करेंगे, रेगुलर एंड इरेगुलर लिख देंगे। लेकिन रेगुलर एंड इरेगुलर लिखकर आप ग्रामेटिकली तो सेंटेंस को सही कर लोगे, ठीक है, लेकिन क्या लॉजिकली कर पाओगे? सोचो, आप किसी पर्सन को कह रहे हो कि तुम रेगुलर हो और इरेगुलर हो, तो ये नहीं लग रहा है बेवकूफ़ी वाली बात है। या तो रेगुलर होगा या इरेगुलर होगा, दोनों कैसे हो सकता है? तो एंड मत लिखना, अकल यूज करना थोड़ी सी, एंड मत लिखना, लिखना ही है तो और लिख देना, you are regular और इरेगुलर। तो और तो ये चलो समझ में आता है कि हाँ भाई कोई एक पर्सन या तो रेगुलर है या इरेगुलर है। ये कहना कि वो रेगुलर भी है और इरेगुलर भी है, ये गलत है। तो एंड तो मत ही लिखना, या तो लिखो और, you are regular और इरेगुलर। या फिर एक दूसरा तरीका जो मैंने आपसे कहा कि अगर वो दोनों ADJECTIVES सेम टाइप के फीचर को, सेम टाइप की क्वालिटी को डिस्क्राइब कर रहे हो, तो अगर उनकी एडवर्ब फॉर्म्स होती हो तो एक को दूसरे के लिए एडवर्ब बना दो। अब रेगुलर और इरेगुलर ADJECTIVES दोनों ही सेम फीचर का डिस्क्रिप्शन है, रेगुलरिटी का, कि कोई रेगुलर है या नहीं है। रेगुलर इरेगुलर दोनों सेम एट्रीब्यूट सेम फीचर का डिस्क्रिप्शन है फ्रीक्वेंसी के। तो अगर दोनों सेम कॉमन फीचर के ADJECTIVES हैं तो आप इनको एक के लिए दूसरे को एडवर्ब बना के भी लिख सकते हो। तो वो बेहतर तरीका है बजाय कि और यूज करने के। यहाँ पे पता है क्या करो, एक को एडवर्ब बना दो दूसरे के लिए, रेगुलरली इरेगुलर, कि कोई पर्सन जो है वो रेगुलरली इरेगुलर है, इरेगुलर होना उसका रेगुलर एक्शन हो गया। तो इसको हमें ऐसे लिखना चाहिए। इसीलिए कहते हैं हमेशा ना दिमाग लगाते रहना चाहिए। ठीक है, जो भी जो पढ़ा रहा है, मान लो मैं कोई बात तुम्हें पढ़ा रहा हूँ, बता रहा हूँ, ठीक है, मेरी बात को सही मानो, सोचो, सब कुछ है, लेकिन उसके बाद भी अपना दिमाग जरूर यूज करना है। केवल मेरी कही बात पर रह जाओगे तो फिर लटक जाओगे कहीं ना कहीं जाके। मैं केवल तुम्हारे लिए एक साधन हूँ, मैं एंड नहीं हूँ। मुझे बहुत सी चीज़ें सीखनी है, मेरे पास सैकड़ों डाउट्स हैं जिन पे मुझे काम करना है, मैं उनके आंसर्स खोजता रहता हूँ, उन पे काम करता रहता हूँ। ठीक है, तो मैं कोई खुद में कंप्लीट नहीं हूँ, मतलब खुद में कंप्लीट हो सकता हूँ, लेकिन ये नहीं है कि सारी चीज़ें मुझे आती जाती हैं, मैं सारी चीज़ें जानता हूँ या सारी चीज़ें पढ़ता हूँ या सारी चीज़ें पढ़ाता हूँ, ऐसा नहीं है। बेसिक बात यह है कि हमेशा हमें लर्निंग मोड में रहना है। मैं हमेशा लर्निंग मोड में रहता हूँ, ठीक है, जब तक पढ़ता हूँ पढ़ाता हूँ, मैं एक हमेशा लर्नर होता हूँ। लोगों को ऐसा लग सकता है कि मैं टीचर हूँ, मैं पढ़ाता हूँ, I never consider myself a teacher. ठीक है, I am learner, मैं एक लर्नर हूँ जो हमेशा सीखता हूँ, कुछ लोगों को सिखा भी देता हूँ, उससे मुझे थोड़ा फ़ायदा हो जाता है। तो कहने का मतलब ये है, शॉर्ट में अगर मैं बात कहूँ, ठीक, कि जो पढ़ते हो, जो कोई तुम्हें पढ़ाता है, ठीक है, उसको सुनो, समझो, मानो, समझ में आए तो, लेकिन उसके बाद भी दिमाग जरूर यूज करो। दिमाग का यूज बंद नहीं करना है, बस मेन बात ये है, दिमाग यूज करना ही करना है हमेशा।
तो इसको लिखो you are regularly irregular, हो गया सही। अब दूसरे में जाओ, दूसरे में हमने लिखा he is a regular obedient student. तो रेगुलर होना उसकी फ्रीक्वेंसी शो कर रहा है, ओबीडियंट होना उसकी ओबीडियंस की क्वालिटी शो कर रहा है कि बात बात मानता है कि नहीं मानता। तो ये दोनों ADJECTIVES अलग अलग क्वालिटीज को डिस्क्राइब कर रहे हैं, तो इनमें कंजंक्शन मत यूज करना। कंजंक्शन लिखना चाहिए था मैंने, चलो आंसर ही लिख दिया पहले से, तो छोड़ दो, तो ऐसे ही छोड़ दो। अगले में आ जाओ, हमने लिखा my uncle has a ferocious dangerous dog, कि मेरे अंकल जो है उनके पास एक खूंखार मतलब खतरनाक कुत्ता है। तो फेरोशियस और डेंजरस दोनों देखो सेम टाइप की डिस्क्रिप्शन हो गए, खतरनाक, ठीक है, दोनों का मतलब एक ही है। तो ये दोनों सेम टाइप की क्वालिटी का डिस्क्रिप्शन है ADJECTIVES, तो इनको एंड से या तो कनेक्ट करो, ऐसे लिखो my uncle has a ferocious and dangerous dog, या क्या कर सकते हो इनमें से एक को दूसरे के लिए एडवर्ब बना दो, ऐसे लिख दो my uncle has a ferociously dangerous dog, ठीक है। तो ये जो फेरोशियस है ये आप डेंजरस जो है ये ADJECTIVES हो गया और फेरोशियसली उसका एडवर्ब हो गया। चलो आप करो सही, सभी लोग इसको पढ़िए, सभी लोग दिमाग लगाइए और दिमाग लगाकर अगर ये सही हो जाए तो इसको सही कीजिए। कि हमने एक सब्जेक्ट लिखा है कि एक उसके लिए वर्ब लिखी है ओन्स, ठीक है, और एक उसका ऑब्जेक्ट लिखा है। ऑब्जेक्ट जो है वो एक नाउन फ्रेज है, ये ऑब्जेक्ट है वर्ब का, ये एक नाउन फ्रेज है, ठीक। अभी जो नाउन फ्रेज आप लिखी है इसमें आप देखें तो कार जो है हमारा मेन नाउन है, ए जो है वो इसका डिटर्मिनर है। उसके बाद में जो बिग है, न्यू है, अट्रैक्टिव है, रेसिंग है, जर्मन है, ये सब ADJECTIVES या फिर उस नाउन के मॉडिफायर्स हैं। तो अब जो हमें समझना है वो हमें समझना है sequence of adjectives and modifiers in a noun phrase. कि हमने मान लीजिए कोई नाउन फ्रेज लिखी, ठीक है, और उस नाउन फ्रेज में हमने नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए कुछ ADJECTIVES या कुछ मॉडिफायर्स यूज किए, ठीक। तो हम उनको किस सीक्वेंस में लिखें, क्या हम उनको किसी भी ऑर्डर या सीक्वेंस में लिख सकते हैं या कोई प्रॉपर सीक्वेंस या ऑर्डर होता है जिसमें उन्हें लिखना पड़ता है, ये हमें सीखना है। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ होता क्या है कि कुछ बेसिक बातें जो आपको ध्यान रखनी है। जब हम कोई नाउन फ्रेज लिखते हैं उससे रिलेटेड कुछ बेसिक बातें जो आपको ध्यान रखनी है वो मैं बता देता हूँ। पहली बात जो ध्यान रखनी है वो ये कि जब आप कोई नाउन फ्रेज लिखोगे तो उसमें सबसे पहले डिटर्मिनर आएगा, डिटरमिनर के बाद में ADJECTIVES आएंगे। ADJECTIVES के बाद में अगर हमने कोई दूसरा मॉडिफायर नाउन के लिए यूज़ किया है, दूसरा मॉडिफायर का मतलब है कि कई बार जैसे हम पार्टिसिपल्स यूज़ कर लेते हैं या किसी एक नाउन को दूसरे नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए यूज़ कर लेते हैं, तो फिर वो मॉडिफायर्स आ जाएंगे और फिर हमारा मेन नाउन आएगा। ठीक है, तो एक तो ये सीक्वेंस ध्यान रखना है। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि ये जो हमारे ADJECTIVES होते हैं, अब एक तो हो गया आपके क्वालिफाइंग ADJECTIVES है कि वो क्लासीफाइंग ADJECTIVES. तो ये जो क्वालिफाइंग ADJECTIVES होते हैं वो क्लासीफाइंग ADJECTIVES से पहले लिखे जाते हैं, मतलब क्वालिफाइंग ADJECTIVES पहले आ जाते हैं और फिर आते हैं क्लासीफाइंग ADJECTIVES. ठीक, ये ध्यान रखना है। एक और जो बात हमें ध्यान रखनी है कि क्वालिफाइंग क्लासीफाइंग का ध्यान रह जाएगा ना। एक और बात ध्यान रखनी है कि हम ADJECTIVES का सीक्वेंस ध्यान रख सकते हैं। जैसे ADJECTIVES होते हैं ना, तो वो जिस तरीके की क्वालिटीज़ का डिस्क्रिप्शन होते हैं, जिन क्वालिटीज़ को वो डिस्क्राइब करते हैं, जिन एट्रीब्यूट्स का वो डिस्क्रिप्शन होते हैं, ठीक है, तो हम उन एट्रीब्यूट्स के अकॉर्डिंग भी ADJECTIVES को सीक्वेंस में ऑर्डर में पुट कर सकते हैं। जैसे अगर मान लो हमने कोई नाउन लिखा उसके बाद हमने कई ADJECTIVES यूज कर दिए डिस्क्राइब करने के लिए, तो डिटर्मिनर तो सबसे पहले आएगा, ये फिक्स है, इतना ध्यान रखिएगा इसको, ठीक है। उसके बाद में एक बात आप ये ध्यान रख सकते हैं कि जो ADJECTIVES ऑफ ओपिनियन होते हैं वो पहले आ जाते हैं, फिर adjectives of size, shape, age, colour, ठीक है, नेशनलिटी, ओरिजिन, मटेरियल, पर्पस। तो हम ADJECTIVES को ना इस सीक्वेंस में भी लिख सकते हैं। अगर हम ये जान पाएँ कि ADJECTIVE किस एट्रीब्यूट का डिस्क्रिप्शन है नाउन का, तो हम उसको ना इस सीक्वेंस में भी लिख सकते हैं। तो ये सीक्वेंस भी ध्यान रखा जा सकता है। फिर बाद में मेन नाउन आ जाएगा, ठीक है। अब देखो, सबसे पहले ADJECTIVE ऑफ ओपिनियंस, जैसे कोई नाउन है उसको लेकर हमारा क्या ओपिनियन है, हमारी अपनी क्या राय है, तो वो जो ADJECTIVES होते हैं वो पहले आ जाते हैं। जैसे हमने कहा लवली फ्लावर, ठीक है, तो लवली कहा या ब्यूटीफुल कहा या अट्रैक्टिव कहा या आउटस्टैंडिंग कहा, ठीक है, तो ये एट्रीब्यूट नहीं है। लवली जो है वो फ्लावर की कोई क्वालिटी नहीं है, फ्लावर का एट्रीब्यूट नहीं है, वो हमारा अपना ओपिनियन है उसको लेकर। तो ऐसे ADJECTIVES जो हमारे ओपिनियंस को डिस्क्राइब करते हैं वो सीक्वेंस में सबसे पहले लिखे जाते हैं, ADJECTIVES के सीक्वेंस में वो पहले आते हैं, ठीक है।
फिर उसके बाद में ADJECTIVES ऑफ साइज आ गए, बिग है, स्मॉल है, टाइनी है, ठीक है, वास्ट है, तो वो ADJECTIVES ऑफ ओपिनियन साइज है, नैरो है, वो पहले आ जाते हैं। फिर उसके बाद में एडजेक्टिव ऑफ शेप, ठीक, राउंड है, स्क्वायर है, सर्कुलर है, फ्लैट है, ट्रायंगुलर है, तो जो शेप के ADJECTIVES हैं वो आ जाते हैं। फिर ADJECTIVES ऑफ एज, अच्छा यहाँ पे क्या है कि कुछ स्कॉलर्स हैं वो ADJECTIVES ऑफ एज को ADJECTIVES ऑफ शेप से पहले पढ़ते हैं और पढ़ाते हैं, ठीक है, कि वो ADJECTIVES ऑफ एज को एडजेक्टिव ऑफ शेप से पहले, कुछ हैं वो इस सीक्वेंस को ही फॉलो करते हैं। तो स्कॉलर्स में एक डिवीजन है, मतलब डिवाइडेड है इस मैटर पे। मैं शेप को एज से पहले ही पढ़ाता हूँ, मुझे लिखना होता तो मैं लिखता भी पहले ही हूँ, ठीक है, क्योंकि ये मुझे लॉजिकल लगता है कि साइज और शेप जो है ना वो ज़्यादा रिलेटेड एट्रीब्यूट्स होते हैं। साइज है किसी नाउन का और शेप है जो उसकी, वो क्लोजली रिलेटेड एट्रीब्यूट्स हैं, तो उनको डिस्क्राइब करने वाले ADJECTIVES भी साथ में रहने चाहिए। जो स्कॉलर्स इस सीक्वेंस को मानते हैं वो इस वजह से शेप को पहले लिखते हैं। लेकिन आप जैसे ऑनलाइन वगैरह पढ़ोगे, किसी बुक में पढ़ोगे, तो बहुत जगह होता है कि वो एज को पहले लिख देते हैं। जो लोग दिमाग नहीं यूज़ करते इंग्लिश पढ़ते पढ़ाते समय, वो एज को ही पहले लिखते हैं, ठीक है। और जो इंग्लिश में लॉजिक ढूंढते हैं या इंग्लिश में लॉजिक्स के हिसाब से उसको यूज़ करते हैं, वो साइज के बाद में शेप को फॉलो करते हैं, ठीक। मैं साइज के बाद में शेप फॉलो करता हूँ। तो इसमें आपको क्या सही मानना है क्या गलत मानना है वो अपना देख लेना, बट लॉजिकली मुझे ये मतलब सेटिस्फाई करता है, तो इसीलिए मैं इस सीक्वेंस को ही मानता हूँ। लेकिन आपको कन्फ्यूजन हो इसलिए मैं पहले बता देता हूँ कि कुछ लोग जो हैं वो एज को शेप से पहले यूज़ करते हैं, वो लोग इंग्लिश को बिना समझे याद करके सीखने और सिखाने वाले लोग हैं, ठीक। अब आपको जो अच्छा लगे अपना वो कर लेना। तो मेरे हिसाब से चलोगे तो शेप के बाद में एज आ जाएगा। एज में जैसे न्यू हो गया, ओल्ड हो गया, यंग हो गया, एंशिएंट हो गया, आर्काइक हो गया, मॉडर्न हो गया, इस तरीके के ADJECTIVES आ जाते हैं। फिर कलर आ गया, कलर तो पता ही है, डार्क है, ग्रीन है, ब्लू है, येलोइश है, ग्रीनिश है, ठीक है, ब्राइट है, वो भी कलर में ही चला जाएगा। फिर आ गया नेशनलिटी। नेशनलिटी का मतलब अगर हमें ये बताना हो कि कोई नाउन कहाँ से रिलेटेड है, नेशनलिटी की जगह आप ओरिजिन वर्ड भी कंसीडर कर सकते हैं। ओरिजिन जैसे हमने लिखा जापानीज, तो जापानीज ओरिजिन हो गया, इंडियन, ठीक है, मार्टियन, सोलर, इस तरीके से। फिर हमने लिखा ओरिजिन, अच्छा नेशनलिटी, नेशनलिटी ओरिजिन अलग अलग नहीं लिखने थे। ओरिजिन का मतलब भी वही है जहाँ से किसी चीज़ की शुरुआत हुई है, जहाँ से बिलोंग करता है। चलो कोई नहीं, दोनों अलग अलग लिख गए। फिर मटेरियल, मान लो कोई नाउन है, वो किस मटेरियल से बना हुआ है, वुडन, मेटल, ठीक है, सिलिकन, किस मटेरियल से बना हुआ, प्लास्टिक, वो हो गया। फिर पर्पस, कई बार कोई नाउन होता है उसके साथ हम ऐसा मॉडिफायर लिख देते हैं जो उस नाउन के पर्पस को रेफर करता है। जैसे हमने कहा राइटिंग पेन, या जैसे हमने लिखा राइटिंग पैड, तो राइटिंग पैड का मतलब हो गया लिखने वाला पैड, तो वो पैड का पर्पस हो गया, ठीक है। जैसे हमने लिखा रेस्ट चेयर, रेस्ट रूम, तो रेस्ट रूम में रेस्ट जो है वो रूम का पर्पस हो गया। या हमने लिखा बाथरूम, तो बाथरूम में जो बाथ है वो पर्पस हो गया रूम का, कि किस लिए रूम यूज होता है, नहाने के लिए, ठीक है। या जैसे हमने लिखा स्टडी लैंप, तो स्टडी लैंप में मेन वर्ड तो लैंप है, स्टडी जो है वो लैंप का पर्पस हो गया कि किस पर्पस के लिए यूज होने वाला लैंप। तो कई बार ऐसा होता है कि हम किसी नाउन के साथ में कोई ऐसा मॉडिफायर लिख देते हैं जो उस नाउन के पर्पस को रेफर करता है कि ये नाउन किस पर्पस के लिए यूज होता है, तो वो नाउन के सबसे पास आएगा, ठीक है। तो ये बेसिक बेसिक बातें ध्यान रख ली कि नाउन फ्रेजेस जब हम लिखते हैं तो सबसे पहले डिटर्मिनर आएगा, सबसे बाद में मेन नाउन आएगा, ठीक है। मेन नाउन से पहले मॉडिफायर्स आएंगे अगर कोई है तो, और उससे पहले ADJECTIVES आएंगे। ADJECTIVES में क्वालिफाइंग ADJECTIVES पहले आएंगे, क्लासीफाइंग ADJECTIVES बाद में आएंगे, ठीक है। दूसरा, अगर हम ADJECTIVES को उनके एट्रीब्यूट्स के हिसाब से सीक्वेंस में लिखें तो सीक्वेंस कुछ ऐसा बनेगा जो मैंने आपको ये बताया, opinion, size, shape, age, colour, nationality, material, purpose. एक छोटी सी बात हालांकि और हमें यहाँ पे लिख देनी चाहिए, उसकी ज्यादा खास जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं लिख ही देता हूँ। देखो, use nouns closer than adjectives. मान लो कोई हमने नाउन है, उसको डिस्क्राइब करने के लिए हमने नाउन भी यूज करें और ADJECTIVES भी यूज करें, ठीक है। तो नाउन नाउन के पास लिखा जाएगा, एडजेक्टिव दूर लिखा जाएगा। ये छोटी सी बात सबको ध्यान रखनी है। ये जो मैंने लास्ट पॉइंट बताया ना, इसके एक एग्जांपल से समझा देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा a leather costly bag, जैसे हमने लिखा अ लेदर कॉस्टली बैग। तो आप यहाँ पे देखना, ये जो हमने लिखा है ए, ये डिटर्मिनर है। लेदर जो है ये नाउन है, मॉडिफायर का काम कर रहा है। लेदर जो होता है ना वो नाउन है, लेदर है, स्टील है, प्लास्टिक है, सब नाउन होते हैं जो मॉडिफायर का काम कर सकते हैं। तो ये नाउन है लेकिन मॉडिफायर का काम कर रहा है। मैं नाउन ही लिख देता हूँ, मॉडिफायर लिखूंगा तो तुम लोग घूम जाओगे, ठीक है। तो ये एक नाउन है जो मॉडिफायर का काम कर रहा है, ठीक है। और कॉस्टली जो है वो प्रॉपर ADJECTIVES है, और बैग हमारा मेन नाउन है। अभी जो बैग है मेन नाउन, इसको डिस्क्राइब करने के लिए हमने कॉस्टली लिखा है जो कि ADJECTIVES है, और उसी को डिस्क्राइब करने के लिए हमने लेदर लिखा है जो कि एक नाउन है, जो मटेरियल बता रहा है कि बैग किससे बना है। तो मैं आपको समझा ही रहा हूं कि अगर कभी ऐसा हो कि हम किसी एक मेन नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए, ठीक है, ADJECTIVES भी लिखें और नाउन भी लिखें, तो नाउन नाउन के पास लिखा जाएगा। तो ये जो हमने लिख रखा है ये गलत है, इसको हमें सही करके लिखना पड़ेगा a costly leather bag, a costly leather bag. तो अगर किसी नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए हम नाउन भी यूज करें और ADJECTIVES भी यूज करें, ठीक है, तो जो नाउन है वो नाउन के पास लिखा जाएगा, ADJECTIVES दूर लिखा जाएगा। बस ये बात ध्यान रखनी है। अब अगर ये सारी चीज़ें थोड़ी बहुत क्लियर हो गई हैं तो ऊपर लिखा गया एग्जाम्पल अपने आप सही करो। देखो इसमें जो हमने बिग लिखा है ये ADJECTIVES ऑफ साइज है, ठीक है। न्यू ADJECTIVES ऑफ एज है। अट्रैक्टिव जो है वो ओपिनियन है। अट्रैक्टिव कोई क्वालिटी थोड़ी होती है, अट्रैक्टिव कोई एट्रीब्यूट तो होता नहीं है। अट्रैक्टिव जो है वो ओपिनियन है कि कोई चीज़ हमें अट्रैक्टिव लग रही हो सकता है दूसरे को ना लगे, तो ये पर्सनल ओपिनियन है, ठीक। रेसिंग जो है ये पर्पस है। जर्मन जो है वो ओरिजिन है, नेशनलिटी है, और कार हमारा मेन नाउन है। तो अब ये जो नाउन फ्रेज में हमने वर्ड्स लिखे हैं, हम समझ गए कि इनका सही ये कौन सा किस टाइप का है। तो अब हमें इनका सही सीक्वेंस लिखना है। तो सही सीक्वेंस लिखना है, आ जाओ लिखते हैं। देखो सबसे पहले डिटर्मिनर आएगा, लिख दिया। अब ये जो हमें दिए गए ADJECTIVES हैं इनमें सबसे पहले ADJECTIVES ओपिनियन आएगा, अट्रैक्टिव। अट्रैक्टिव पहले लिखोगे तो उसको एन कर देना, लिखो एन अट्रैक्टिव। अब इसके बाद साइज और शेप आएंगे, शेप दे नहीं रखा, साइज दे रखा तो वो आ जाएगा बिग। फिर उसके बाद में एज आएगा, कलर आएगा, कलर दे नहीं रखा, एज they रखा है तो आ जाएगा न्यू। फिर उसके बाद में ओरिजिन आएगा, मटेरियल आएगा, मटेरियल दे नहीं रखा तो ओरिजिन आ जाएगा जर्मन। फिर पर्पस आ जाएगा रेसिंग कार। तो जो हमारा सही सीक्वेंस बनेगा वो ये होगा, an attractive big new German racing car. चलो, हालांकि वैसे इतने ADJECTIVES एक साथ आते नहीं है, पेपर में क्वेश्चन आता है तो दो ADJECTIVES का आता है। अब एक दो क्वेश्चन देखो, पहले तो एक दो क्वेश्चन जो पेपर में आए हुए, है यहाँ पर आपके लिए, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस सबको सही करने हैं। अच्छा, देखकर सेंटेंस अपने आप भी जान गए होगे, नहीं तो मैं थोड़ा सा तुम्हारा ध्यान दिला देता हूँ। देखना, ये जो नहीं, यहाँ से ये हट जो है ये नाउन है, और इस नाउन के साथ एक ADJECTIVES हमने यूज़ किया स्मॉल, एक यूज़ किया वुडन, ठीक है। फिर यहाँ पर जो हमने लिखा है बलून्स, ये नाउन है, मेन नाउन है, और इसको डिस्क्राइब करने के लिए हमने एक वर्ड ब्यूटीफुल यूज़ किया, एक कलरफुल यूज़ किया, ठीक। यहाँ पर एक हमने नाउन लिखा वॉचेस, उसको डिस्क्राइब करने के लिए हमने एक वर्ड यूज़ किया एनालॉग, एक वर्ड यूज़ किया रिस्ट, एक वर्ड यूज़ किया इंपॉर्टेंट, और सम तो डिटर्मिनर है, डिटर्मिनर की पोजीशन फिक्स होती है, वो तो शुरू में ही रहेगा, ठीक है। यहाँ पर हमने एक नाउन लिखा है सूप, और सूप को डिस्क्राइब करने के लिए हमने कुछ वर्ड्स यूज़ किए हैं। एक वर्ड यूज़ किया फ्रेश, एक वर्ड यूज़ किया टेस्टी, एक वर्ड यूज़ किया टोमेटो, एक वर्ड यूज़ नहीं, बस। तो अब हमें ना ये बताने कि जो हमने ADJECTIVES लिखे हैं नाउन्स के साथ में, ये सही सीक्वेंस में लिखे हैं या सीक्वेंस चेंज करने की ज़रूरत है, और अगर चेंज करने की ज़रूरत है तो कैसे चेंज करें। चलो सभी लोग एक बार दिमाग यूज़ करके बताएं आंसर। यहाँ पे समझना, ये जो हमने वुडन लिखा है ये है मटेरियल, और स्मॉल लिखा है ये है साइज, ठीक है। कलरफुल जो हमने लिखा है ये है कलर, ब्यूटीफुल जो लिखा है ये है ओपिनियन, इंपॉर्टेंट जो हमने लिखा है ये है ओरिजिन, जैसे जर्मन चाइनीज होता है वैसे ये भी है। रिस्ट जो है ये पर्पस है, जैसे घड़ी होती है तो दीवार घड़ी है या हाथ में पहनने वाली घड़ी है। एनालॉग उसका टाइप हो गया, क्लासीफाइंग, ये क्लास हो गई उसकी, ठीक है। टोमेटो जो है ये हो गया मटेरियल, कि सूप जो है वो किस चीज़ का बना सूप है, टोमेटो का सूप है कहा गया, ठीक। फ्रेश जो हो गया ये क्वालिटी हो गई, ये क्वालिटी हो गई, ठीक है। जो फ्रेश है सो फ्रेश है। टेस्टी जो है ये ओपिनियन हो गया, कोई एक चीज़ टेस्टी है तो जरूरी नहीं है वो सबको टेस्टी लगेगी, कुछ लोगों को आंवला टेस्टी लगता है, कुछ को नहीं लगता। फ्रेश जो है वो क्वालिटी है, वो ऑब्जेक्टिव क्वालिटी, जो चीज़ फ्रेश है सो फ्रेश है, ऐसा नहीं किसी को फ्रेश लगे किसी को ना लगे, ठीक है। टेस्टी किसी को लगे किसी को ना लगे, ये ओपिनियन है। तो जब ये बातें समझ में आ गई तो अब सही सीक्वेंस लिखना है। तो अब अगर हम देखें यहाँ पर तो क्या हमें करना चाहिए कि जो टेस्टी है वो पहले आएगा, फिर उसके बाद में फ्रेश आएगा, क्वालिफाइंग ADJECTIVES है, और फिर टोमेटो आएगा। तो इस टोमेटो को अगर हम यहाँ लाके लिख दें तो ये सीक्वेंस हो जाएगा। तो इसको ऐसे लिख दो, she served the guest tasty fresh tomato soup. इसमें आ जाइए, इसमें ये जो रिस्ट है ये पर्पस है, ये नाउन के सबसे पास जाएगा। इंपॉर्टेंट जो है वो ओरिजिन है, वो पहले आएगा, ठीक है। एनालॉग जो है वो क्लासीफाइंग ADJECTIVES है, वो जो है रिस्ट से पहले रहेगा। तो कहने का मतलब ये जो तीन हमने ADJECTIVES लिखे हैं इनमें से रिस्ट है, ये नाउन है जो कि यहाँ पे मॉडिफायर का काम कर रहा है। इंपोर्टेड और एनालॉग दोनों ADJECTIVES हैं, रिस्ट ADJECTIVES नहीं है, नाउन है जो कि यहाँ पे पर्पस का मॉडिफायर है, वॉच के लिए यूज किया जाएगा, तो ये सबसे पास रहेगा। इंपोर्टेड और एनालॉग में जो एनालॉग है वो क्लास है और जो इंपोर्टेड है वो ओरिजिन है, ठीक है। तो एनालॉग जो क्लास है वो नाउन के पास रहेगी, इंपोर्टेड शुरुआत में रहेगा, मतलब इंपोर्टेड जहां लिखा वहीं रहेगा, बस रिस्ट को यहाँ से उठा के यहाँ ले आओ, सही हो गया। तो इसको लिखो he gifted me some imported analogue wrist watches. अब यहाँ जाओ, यहाँ हमने लिखा कलरफुल और beautiful. Beautiful adjective of opinion है, कलरफुल ADJECTIVES ऑफ कलर है, तो ओपिनियन वाला ADJECTIVES पहले लिख दो, ब्यूटीफुल कलरफुल बलून्स। वहां हमने वुडन लिखा मटेरियल है, स्मॉल लिखा साइज है, तो साइज मटेरियल से पहले आएगा, तो इसको ऐसे लिख दो। तो ये जो मैंने आपको लास्ट में पॉइंट समझाए हैं इनका आप ध्यान रखेंगे, ठीक है।